वेलकम बैक टो मैं चैनल और आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं एक स्मार्ट वाटर बोटल का रिव्यू इस वीडियो में देखेंगे कि कैसी है ये बोटल क्या इसके स्मार्ट फीचर्स हैं क्या-क्या इसमें आपको खास देखने को मिलता है तो वीडियो को एंड जरूर देखना और चेक आउट करते हैं सबसे पहले इसकी अन्बॉक्सिंग तो यह मैंने फ्लिपकार्ट से ओडर करी थी काफी कूल सी और काफी अच्छे प्राइस पर यह मुझे मिल गई थी कुछ ओफर ओफर लगाके मुझे यह 200 रुपे की पड़ी थी नॉर्मली इसक बॉटल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूगा बाकी अब अन्बॉक्सिंग देख लेते हैं तो यहां पर सब कुछ रैपर के ऊपर चाइनीज में लिखा हुआ था तो डेफिनेटली एक चाइनीज ब्रैंड या फे चाइनीज बॉटल इसको बोल सकते हैं उ आपको एक जाली यहां पर देखने को मिलती है और अंदर इसके सिलीका जैल एक मिला है और बाकी अंदर देख सकते हो पूरा स्टील की बॉड़ी है बाकी साइड में आप चेकाउट कर सकते हो पॉस करके कि क्या-क्या है बाकी इसकी स्टिकरिंग अटा देते हैं और करके टेंप्रेचर देख सकते हो नीचे की तरफ आपको प्लास्टिक देखने को मिल जाता है जिस पर की थोड़ी वार्निंग वग्यारा दी गई है कि आपको माइक्रोवेव नहीं करनी है यह सारी चीजे अंदर उपन करोगे तो सबसे उपर आपको सेंसर वाला पार्ट द देखने को मिल जाती है और टेंप्रेचर की में बात करूं तो यहां पर आपको टैप करके टेंप्रेचर यह दिखा देगा वेट की बात करूं तो काफी लाइट वेट आपको देखने को मिल जाती है और 500 ml इसका साइज है और वैसे भी देख सकते हो थोड़ी छोटी सी कॉ बोटल है ज्यादा बाहरी सी है आपको देखने को नहीं मिलती है अब इसका टेस्ट कर लेते हैं कि क्या टेंपरेचर सेंसर सही चल रहा है या नहीं तो मैंने इसमें डाल दिया है ठंडा पानी फ्रिज का नॉर्मली अब एक बोटल में फ्रिज से निकाल के लाया था इसको ड बाली को भारी रहने देते हैं इसको बंद कर लेते हैं अब अपना स्टार्ट करते हैं रूम का टेंपरेचर आप देख सकते हो 26 और लीक वगएरा में चेक कर लेता हूं तो बोटल आपको एकदम लीक प्रूफ देखने को मिल जाती है 26 यहां पर टेंप्रेचर है और टच क और यहां पर एक मिनट के बाद टेंप्रेचर चेक आउट कर लेते हैं तो यहां पर थोड़ा सा ड्रॉप देखने को मिल गया है 21 आगया है और धीरे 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 थोड़ा टाइम लगते लगते 7 मिनट के बाद यह 16 पर आकर अल्मूस्ट स्टेबल सा हो गया था तो कि यह रेडिंग्स तो सही दिखा रहा है तो इस को आप देख सकते हो हमने ठंडे वॉटर का टेस्ट कर लिया है ऑब एक बार पाणी кो बॉcję कर लेतें कि बोहुए करके टेस्ट करतें फिर देखनें की क्या रेडिंग्स रहती है कैसे इसके रेजल्टस रहते हैं गरम पान के साथ तो अभी फिलाल temperature देख सकते हैं आप 25 का टेंपरेचर है और में बॉटल खोल के इसमें गरम पानी डाल देता हूं और पानी आप देख सकते हो जैसे कि अभी मैंने cattle में गरम किया है और एकदम खोलता हुआ पानिया जिससे काफी तगड़ी स्टीम निकल रही है इसको पूरा फिल कर देते हैं और फिर चेक आउट करते हैं कि क्या टेम्परेचर इसका सही दिखाता है या नहीं तो यहां पर मैंने इसको फिल कर दिया है और अब कर देते हैं इसको बंद और देखते हैं कैसे कैसे चेंज होता है तेमप्रेचर तो अभी 25 पर है लीक टेस्ट कर लेते हैं साथी साथ में टेमप्रेचर भी स्टॉप वॉच में नोट कर लेता हूं और एक डेड़ मिनट के बाद यहाँ पर 67 तो काफी जल्दी गरम हो गया है और यहाँ पर रेड का भी साइन आ गया है तो यह ग्रीन यलो और रेड तीन इंडिकेशन इसमें दिखाई जाती है और साथ मिनट के बाद 84 पर यह सेट हो गया और बॉटल कुछ खास गरम देखने को नहीं लगरी बस टॉप वाला सेंसर वाला पार्ट थोड़ा सा गरम मुझे फील हुआ तो गाइज अच्छे प्राइस पर आपको यह अच्छी खासी बॉटल देखने को मिल जाती है और इसमें बॉइल करा हुआ पानी 6-7 घंटे तक अच्छा खासा गरम रह जाता है तो मै एक साल यह आपका आराम से निकाल देगी ठंडा पानी और गरम पानी दोनों को आप इसमें रख सकते हो और जो भी चीजे थी इसकी मैंने इस वीडियो में काफी कुछ कवर करने की कोशिश करी है ऐसे ही कुछ और गैजट का रिव्यू देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बता देना मैं अपने चैनल पर कुछ ऐसे ऐसे इंट्रस्टिंग चीजों को कवर करने की कोशिश करूंगा बाकि इससे रिलेटेड कोई क्वेस्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना थैंक यू सो मच फो वाचिंग दिस वीडियो स्टे ट्यून फो मैं नेक्स्ट वीडियो आगे बहुत ही अच्छा अच्छा कंटेंट आने वाला है